नमस्कार दोस्तों मेरे नामे भरत जेन और एक बर फिर से स्वागत करता हूँ आपका हमारे इस यूट्यूब चेनल भरत जेन पर हमारा जो इंस्टाग्राम लाइव का जो परपस है जो मिशन है वो काफी अच्छे से चल रहा है काफी सारे लोग हर वीक मेरे साथ में वीडियो कोलिंग के तुरू बात करता हूँ और आपके प्रॉलम के सोलीशन देता हूँ आज का ये जो वीडियो है वो काफी इंपोर्टेंट वीडियो है चीज बहुत छोटी सी है बात बहुत चोटी सी है लेकिन वो आपके CCTV इंस्टॉलेशन के दोरान बहुत ही बड़ा इंपोर्टेंट रोल प्ले करती है जी हाँ बात है यहाँ पर CCTV केमेरा की लोकेशन के बारे में हम कहीं बार प्रोजेक्ट बहुत अच्छे से कर लेते हैं केमेरे हमने काफी अच्छे तरीके से लगा दिया है लेकिन जब हम फूटेज देखते हैं जब भी कोई इशू होता है फूटेज देखते हैं तब हमें फूटेज जो है वो क्लियर दिखाई नहीं देती मतलब सामने वाले का फेस नहीं आ रहा है या फिर जो हमारे क्लाइन को चाहिए जिस परपस के लिए उसने लगा है वो उसका कहीं शोल्ट आउट होता हुआ नजर नहीं आ रहा है एवि इंस्टॉल कर रहे हो जिस क्लाइंट के यहां पर आप प्लानिंग कर रहे हो CCDV के मेरा इंस्टॉल करने की तो उसका एक परपस होता है तो वहां पर भी एक परपस होता है सोसाइटी के अंदर आने जाने वाले लोग उनको देखने होते हैं उनकी फेस उनको देखने होते ह इसी तरह से commercial complex इसी तरह से आपका हो गया flat और विलाज तो वहाँ पर जो उनको देखना होता है retailers हो गए shops हो गई वहाँ पर उनको कहीं बार अपना material देखना होता है dwellers diamonds अगर वाले जो लोग हो गए उनको specific उनका जो table होता है वहाँ पर focus करना होता है जो normal retailers हैं उनको cash counter पर कितनी note आ रही है जा रही है या फिर वो note जो client के साथ में lengthen कर रहे है वो note कौनसी है वो identified करना होता है तो बहुत सारे purpose होते हैं CCTV cameras लगाने के तो आज की इस video के अंदर हम यह समझने वाले हैं कि जो हमारा camera है उसकी location क्या होनी चाहिए सबसे पहली चीज़ आप जब भी camera की location सोच रहे हो तो आप उस area का corner देखिए सबसे अच्छी जो location होती है किसी भी room में किसी भी area के अंदर वो होती है corner point corner point में हम maximum view of field जो होता है वो हम लोग अच्छे से देख पाते हैं दूसरी चीज़ बहुत important है वो है camera की height आप कौनसी height पे camera लगाएंगे कि जहां से आपको video जी footage है वो आपको अच्छी मिले आपको इंसान का face देखना होता है ना कि उसका head देखना होता है तो कहीं लोग यह गलती करते हैं even आपके जो आप जहां पर काम करोगे वहां के जो honor हैं वो भी यहीं बोलेंगे के हमें camera ऐसी location पे लगा के दो बहुत उचा रहे कोई उसको damage ना कर पाए तो यह बहुत ही wrong process है यहां पर आप camera की शुरक्षा के बारे में बात कर रहे हैं ले 8-10 feet की height से ज्यादा आपको camera उससे उंचा नहीं लगाना है अगर आप 8-10 feet की height पर अगर camera लगाते हो तो वहां पर आप maximum और बहुत ही अच्छे तरीके से सामने वाले जो person है उसका face identification जो है वो कर पाओगे कल को अगर उसकी कोई printouts निकालना है तो वो निकाल पाओगे तीसरी चीज़ इसी चीज़ के अंदर कि आप maximum इस तरह से प्लान करिए CCTV camera लगाने के बाद में कि हर camera एक दूसरी को backup देता रहे मतलब कि आपने first camera लगाया है तो जो second लगा रहे हो second camera first camera को देखे first camera second camera को देखे मतलब हर एक camera एक दूसरी की तरफ अगर देखता रहेगा कही न कहीं try करिए मैं यह नहीं कहता कि आप इतने maximum camera लगा दीजिए लेकिन try करिए इससे आपको benefit होगा कि अगर कोई first camera में छेड़का नहीं करेगा तो second camera उसको backup देगा तो आपका जो client जिसका यह बोलना है कि कोई camera damage कर देगा तो यहाँ पर वो जो damage करता है कोई camera तो उसका evidence आपके DVR के अंदर record हो जाएगा चौथी चीज़की में अगर मैं बात करूँ तो जब भी आप camera install करते हो तो सबसे पहले आप एक demonstration जरूर ले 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 आप आपके पास में बड़ा सा cable रखें और आप आपके client को अपने खुद के satisfaction के लिए और आपके client के satisfaction के लिए आप यहा result यह मिल जाएगा मतलब इतना area cover होगा इस तरह से face cover होगा पांचवी चीज़ जो बहुत important है कभी भी जब आप camera को plan करो तो उसको direct sun facing नहीं रखना चाहिए sun facing रखने से होगा यह कि जो पीछे से अगर sunlight आएगी तो जो person अंदर enter कर रहा है वो आपको black दिखाई देगा अब आपको यहाँ पर जो camera है वो WDR या फिर BLC जो facility वाले camera होते हैं वो आपको लेने पड़ेंगे अगर आपने अभी तक मेरा यह video नहीं देखा है WDR और BLC क्या होता है तो मैं description के अंदर भी link दे रहा हूं आई button में भी है आप वहाँ पर जाके जरूर देखिए कि किस तरह से अगर आपके पास में इस तरह की problem आती हो जहाँ पर आपको जो person है वो black नजर आ रहा है तो वहाँ पर कौन से feature की वज़े से आप उसको proper अच्छी image देख सकते हैं उसके बारे में मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से बताया है तो बस इतना ही था हमारे आज के इस video के अंद करिए क्योंकि आपके like करने से मुझे पता चलता है आपको मेरा content पसंद आया है चैनल को subscribe करिए कर अभी तक नहीं किया है दूसरों की सब्सक्राइब में share करिए मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई technology नई gadgets को लेकर तब तक के लिए आप सब लोगों का हमारे इस video को द देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद जय हिद्ध